कि आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक गड़कर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तक यहूं महाराष्ट में अकॉला में प्रैट्रिस करना हूं का तंइस मेरे पास में ऑग्राष्ट नौरन कुछ नहीं हो रार के साथ में पत्नी थी और बहुत मुश्किल से का क्रना कंट्रो थे आए बादिन अधर डीन पहले उनका बच्चा मर गया था उनका लड़का जो 4th year में इंजिनिरिंग में था हुआ गया कि वो लड़का 12 में तो अच्छा था इंजिनिरिंग में गया जैसे इंजिनिरिंग में गया तो 1st, 2nd, 3rd, 4th मार्क्स कम कम होते गया और 4th में फेल हो गया इसके पितनाजी बहुत शॉट टेमपर थे बहुत गरीबी में आये थे जैसे उसको हर साल में कम मार्क मिल रहे थे उसको डाटे थे बोलते कि देख मैं कितने गरीबी में हूँ गरीबे से उपर आये हूँ मैं तुझे पैसा पैस तो मुझे मालू है तुप पढ़ा है नहीं कर रहा जैसी करना चीए वैसी और इतने कम-कम मार्क मिल रहे हैं फोर्थ यह में तो उन्होंने बता आया था कि तो भी फेल हो गया तो घर में नहीं आने का मैं तो घर में नहीं लोगा क्योंकि मैं तेरे उपर इतना पैसा मुझे मालू है कि पैसा बेज रहा हूं ते रहे को और वह सब्सक्राइद केशी फेल हो गया और फेल होने के बात में उसने उसको हिममत ने दी उसने भाई को फोन कर teब थे उसको बोल कि जब तो पास ने यहां और में लोग कर लें वह इतना डिप्रेशन में कि इसमी चैन कर लिए लिए मैं इसको स्यूसेड करने के लिए ना चले घया दा इसको क्यूं किया मेरा लड़का चले गए यह यह टियो श्यर करने का काराण इतना है कि फैमिली प्रेशर बच्चों के बहुत रहता है। बच्चों ने डॉक्टर बनना चाहिए, इंजीनेर बनना चाहिए, काफी अच्छे-चे डिग्रियां लेना चाहिए, अब अब ऐसा है कि बच्चों को इतने सारे बाहर से distractions आ रहे हैं, इतने सारे distractions आ रहे हैं, social media से, कि अभ आप जब विद्ध्यार्थी थे जब वो पढ़ते थे तो यह सब कुछ नहीं था ना मोबाइल था ना वट्षब था ना इंट्रनेट था ना कुछ था तब पढ़ाई थी सिर्फ और रेडियो था यह टेली विजन था अभी बहुत सारा आगया है तो बच्चों को समझ के लि है जो नहीं हो ना चिए है वो हो गया अचहां आपको लगता है कि आपके वज़ए से हो गया पता न को आपको जो हो रहा है उश से तकलीब हो तो नहीं कोई तो counselling जब मैं उसको 2-3 बार बोला कि किया तो उनको यही बोला मैंने कि जो हुआ हुआ 8 दिन पहले हुआ या 10 दिन पहले हुआ वो नहीं होना चाहिए था वो ठीक है वहां तक अभी आपको जो रोना आ रहा है आपको जो तकलिफ हो रही है आपको जो गिल्टी लग रहा है वहां से आपको तकलिफ हो रही है जो आपने अपने बारे में जो विचारा भी चालू कर लिए कि मैं ऐसा कैसा हूँ मैंने उसको मार दिया, मेरे वज़े से वो मर गया, यह जो अंदर उन जो आवाज चालू है, अंदर उन जो अपने मन में बाचीच चालू है, वहां से आपको तकलिव हो रही है, और वो यह दी आप उसको प्रेजन्ट हो जाते हैं, आप ठीक हो जाएगे, पता नहीं, आपने आप पणे मादा कना, घाला, और गठीक हो जो और अभी क्या कर सकते हैं, जो उनको सीटिंग कफी सीटिंग लिए उनके, तो धीरहे दीरывать उनको अच्छा लगने लगा, मेरे यह कहना है माबाप को, कि अभी लिए का माबाप का प्रेशर ऑप बच्रोतों के ओपर कितना दे शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, काफी जाने बस सकती है, थैंक यू बड़ी मुच,